नमस्कार, EDITORIAL एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज हम लोग EDITORIAL एनालिसिस के माध्यम से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक की चर्चा करेंगे और यह जो टॉपिक है यह अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है, यानी कि आईआर। आईआर जो विषय है जीएस के पेपर के हिसाब से यदि बात की जाए तो जीएस पेपर टू में इसे हम पढ़ते हैं, है ना। मेंस के सिलेबस में जीएस के पेपर टू के अंतर्गत हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध के माध्यम से आज के विशेष टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो टॉपिक है ये द हिंदू न्यूज़पेपर से ये एडिटोरियल लिया गया है और यह जो एडिटोरियल है कल के डेट में ये आया था। आज हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। यह एडिटोरियल लिखा है किसने? ये आर्टिकल जो है राकेश सूद नाम के एक व्यक्ति हैं। ये एक फॉर्मर डिप्लोमेट रह चुके हैं भारत के और वर्तमान में ये ऑब्जर्वर फाउंड रिसर्च फाउंडेशन में एक फेलो के तौर पर भी कार्य कर रहे हैं। डिस्टिंग्विश्ड फेलो के तौर पर ये अपनी भूमिका वहाँ पर निभा रहे हैं। और इस आर्टिकल का जो टॉपिक है ये क्या है? The mind and the state of Russia's president. यहाँ पर आप सामने देख रहे होंगे रसिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का बहुत ही एक दमखम वाली एक तस्वीर यहाँ पर है और इस पूरे आर्टिकल में कुछ इन्हीं बिंदुओं पर चर्चा होगी। आपको पता होगा कि हाल के समय में रूस किस हिसाब से यूक्रेन के अगेंस्ट में एक आक्रामक रवैया अपना रहा है और अमेरिका के साथ साथ नाटो और अन्य जो संगठन है वो किस हिसाब से इस पूरे मामले में अपनी सक्रियता दर्शा रहे हैं। तो इन्हीं मामलों पर आज की चर्चा टिकी हुई रहेगी और जो आज की चर्चा का मूल आधार है यह आर्टिकल रहेगा। मैं आपको साथ साथ ये भी बता दूं कि चूंकि कल बजट पेश किया गया था और परसों आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था, तो उस पर हम विशेष EDITORIAL एनालिसिस फिलहाल नहीं ला रहे हैं। हमने इन न्यूज़ प्रोग्राम में और अपने जो टू द पॉइंट के प्रोग्राम्स हैं उनमें भी हमने बजट और इकोनॉमिक सर्वे को फिलहाल कवर किया है। आगे यदि कुछ विशेष उसमें आता है तो हम निसंदेह EDITORIAL एनालिसिस में भी उसकी चर्चा करेंगे। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और आज की चर्चा की शुरुआत करते हैं। जब हम आर्टिकल की शुरुआत में देखते हैं तो राकेश सूद जी ने यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं का जिक्र करते हुए इस आर्टिकल का आरंभ किया है। वो कौन-कौन सी घटनाएं हैं और इसमें क्या कुछ बातें कही गई हैं ये हम समझने की कोशिश करते हैं। पहला तो ये है कि जिनेवा में एक बैठक हुई है जिसमें अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं और रसिया के जो डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर हैं उन लोगों ने भूमिका निभाई, उन लोगों ने बातचीत की। इसके बाद एक और बैठक होती है ब्रुसेल्स में जो कि नाटो और रसिया काउंसिल के बीच में वह बैठक होती है, है ना। तो ये जो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में यह बैठक कब होती है? जनवरी बारह बारह जनवरी 2022 को यह बैठक होती है। यह इस तरीके से ये क्रम चल रहा है। पहली बैठक क्या हुई है जिनेवा में?
दूसरी जो एक बातचीत हुई है वो ब्रुसेल्स में, और तीसरी जो एक बैठक हुई है वह हुई है वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में भी बातचीत हुई है। ऑस्ट्रिया की राजधानी, ऑस्ट्रिया's कैपिटल वियना, है ना। तो ये तीन जगहों पर बातचीत हुई है रूस और अमेरिका के बीच में। जो भी वर्तमान में गतिविधियां चल रही हैं, तनाव के माहौल चल रहे हैं, इन क्रमवार बैठकों में इस पर चर्चा हुई है और विभिन्न माध्यमों से इसे शांत करने की कोशिश की गई है। जो तनाव के माहौल को एक हवा मिल लगी है उसे शांत करने की कोशिश की गई है इस माध्यम से। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जहाँ जिनेवा में बैठक हुई और ब्रुसेल्स में बैठक हुई और वियना में बैठक हुई, इन तीनों बैठकों का जो नतीजा है, जो फाइनल रिजल्ट है, वह अभी तक कुल मिलाकर करके कहा जा सकता है कि कुछ खास प्रभाव देने वाला नहीं रहा है। और वर्तमान की स्थिति जो है इस माध्यम से देखी जा रही है कि आगे आने वाले समय में हो सकता है कि रूस और अमेरिका के बीच का जो तनाव है वो और आगे बढ़ सकता है। बहरहाल हम इस पर और हम आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल में और क्या कहा गया है, यहाँ पर आर्टिकल में अगले टाइटल के तौर पर रखा गया है राकेश सूद जी ने इसमें रशियन प्रॉब्लम्स, रसिया के समक्ष, रूस के समक्ष में क्या कुछ समस्याएं हैं उसके बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है। इसके बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर रूस के समक्ष ऐसी क्या-क्या समस्या हैं, क्या कुछ हर्डल्स उसके सामने हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि 2008 में, आपको ध्यान रखना होगा कि 2008 में बुखारेस्ट में नाटो समिट हुआ था। बुखारेस्ट कहाँ पर है? रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट है। बुखारेस्ट में नाटो समिट हुआ था और उसमें ये कहा गया था कि जॉर्जिया और यूक्रेन यदि चाहें तो वे नाटो के सदस्य बन सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जॉर्जिया और यूक्रेन को इनवाइट किया गया था कि यदि आप चाहें तो आप नाटो का, नाटो की सदस्यता आप ग्रहण कर सकते हैं। यहाँ पर चूंकि नाटो की बात की जा रही है तो मैं आपको नाटो के बारे में बता दूं कि नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है। बहुत ही बेसिक सा ये सवाल है। नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। आप में से जो भी नए बच्चे हैं इस प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये जानना जरूरी है। सबसे अधिक महत्वपूर्ण यहाँ पर उनके लिए हो जाता है कि नाटो का मतलब होता क्या है। तो नाटो है क्या? North Atlantic Treaty Organization.
ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में और वर्तमान में इसके कितने सदस्य हैं? तो 30 सदस्य हैं। ये कुछ फैक्चुअल जानकारियां हैं, तथ्यात्मक जानकारियां हैं। इनके साथ साथ आपको मैं ये भी बता दूं कि जब अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में जब कोल्ड वार की शुरुआत हुई, शीत युद्ध की शुरुआत हुई, उस दौरान नाटो का गठन किया गया था। उन्नीस सौ उनचास में इसका गठन किया गया था। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर यह भी बता दूं कि 1955 में एक वार्सा पैक्ट भी आया था। 1955 में वार्सा पैक्ट आया था, जो कि नाटो को बैलेंस करने के लिए रसिया के नेतृत्व में, उस समय रसिया नहीं बल्कि सोवियत संघ था, सोवियत संघ के अगुवाई में वार्सा पैक्ट पर हस्ताक्षर किए गए थे 1955 में। तो इस तरीके से ये कुछ संगठन है, कुछ समझौते हैं जो कि उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचपन इस तरीके से वो आगे बढ़े हैं। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि उन्नीस सौ चौरानवे में C S T O, C S T O का गठन किया गया था। इसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे सी एस टी ओ क्या है और रसिया जो है इससे जुड़ा हुआ है। तो ये कुछ ऐसी घटनाएं हैं जो कि आपको क्रम से भी याद रखनी चाहिए, जो अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में विशेष तौर पर अमेरिका और सोवियत, सोवियत संघ के परिप्रेक्ष्य में या फिर वर्तमान में रूस के परिप्रेक्ष्य में ये बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। आगे हम बात करें कि हमने क्या बताया कि 2008 में जॉर्जिया और यूक्रेन को इनवाइट किया गया कि आप नाटो की सदस्यता ग्रहण कीजिए, लेकिन रसिया जो है, रसिया जो है इस पर बहुत ही आक्रामक रुख अपनाता हुआ दिखा और उसने कहा कि यदि यूक्रेन इस तरीके की कोई गतिविधि करेगा, नाटो में शामिल होगा, तो यह अच्छी बात नहीं होगी और हम उसके लिए एक संकट वाली स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। इस तरीके की जो बातें हैं वो रसिया ने उस दौरान कही थी और आज भी रसिया चाहता है कि यूक्रेन नाटो में शामिल न हो, है ना। आगे और क्या बात कही गई है, इसमें यह भी कहा गया है कि Russia intervene taking over the Georgian provinces of South Ossetia and Abkhazia. यानी उस दौरान जब जॉर्जिया ने भी कोशिश की थी कि हम नाटो की सदस्यता ग्रहण करेंगे, तो उस दौरान रसिया ने क्या किया था, रूस ने जॉर्जिया के प्रांतों पर भी एक हस्तक्षेप किया था, उस पर कब्जा करने की कोशिश की थी, है ना। तो ये जो बातें हैं, ये बातें दर्शाती हैं कि रसिया जो है हमेशा से नहीं चाहता है कि जॉर्जिया और जो यूक्रेन है ये नाटो की सदस्यता ग्रहण करे। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो जॉर्जिया है या फिर यूक्रेन है, ये रूस के, यदि आप मानचित्र के स्तर पर देखें तो रूस के सीमावर्ती ये देश हैं, है ना। यूक्रेन है, जॉर्जिया है, बेलारूस है, ये सभी रूस के सीमावर्ती देश हैं। और रूस कभी नहीं चाहता है कि अमेरिका या फिर अमेरिका के नेतृत्व वाला कोई भी ऐसा गठबंधन हो जो कि इन देशों के साथ में साठगांठ करे, इन्हें मजबूत करे, और इससे यदि यदि ऐसा होता है तो फिर वो रूस के लिए खतरे वाली स्थिति को जन्म दे सकता है। इसलिए रूस हमेशा चाहता है कि उसके सीमावर्ती वाले जो भी देश हैं वो अमेरिका या फिर पश्चिमी देशों के प्रभाव में किसी भी कीमत पर न आने पावे, है ना। तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर बात की जा रही है। इसके बाद हम आगे बात करें तो 2013 में जो यूक्रेन के राष्ट्रपति थे उस दौरान 2013 की बात चल रही है, विक्टर यानुकोविच, उन्होंने प्रो रसिया रुख अपनाया, यानी कि रूस के समर्थन में वो सामने आते हुए देखे थे। और उसी का नतीजा था कि 2014 में रूस ने क्रीमिया को विलय करते हुए और उसे लेजिटिमेट भी किया, उसे वैधता भी प्रदान की। वस्तुतः 2013 में ही रूस ने क्रीमिया को अपने में एनेक्स कर लिया था, विलय कर लिया था, लेकिन 2014 में जो है लगभग चौरानवे प्रतिशत जनमत संग्रह के साथ में 2014 में उसे वैधता भी प्रदान कर दी थी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि रूस किस हिसाब से अपनी मजबूती जो है पेश करने की कोशिश कर रहा है। जहाँ एक तरफ रूस जो है यूक्रेन और जॉर्जिया के साथ में जो शुरू वाली स्थिति थी कि वो नहीं चाहता है कि नाटो में वो शामिल हों, और यूक्रेन के अंतर्गत जो क्रीमिया था, क्रीमिया को उसने 2014 में अपने अंदर में पूरी तरीके से मिला लिया जनमत संग्रह के माध्यम से। और आगे हम यदि देखें आगे क्या स्थिति है कि पिछले लगभग सात सालों से 2014 में तो क्रीमिया को विलय कर लिया रूस ने। 2014 के बाद से चूँकि उस दौरान यूक्रेन की जो सरकार थी वो रूस की समर्थक थी, वर्तमान में स्थितियां कुछ अलग हैं, कुछ इतर हैं, तो अभी लगभग सात साल का समय गुजरा है और इन सात सालों में ऐसा देखा गया है कि जो यूक्रेन के कुछ क्षेत्र हैं लुहांस्क और दोनेत्स्क, वहाँ पर रूस के समर्थन में जो है यूक्रेन की सेना के अगेंस्ट में विद्रोह प्रदर्शन किए जाते रहे हैं। यहाँ पर लुहांस्क और दोनेत्स्क जैसे क्षेत्रों की चर्चा मैं इसलिए कर दे रहा हूँ ताकि आपको कभी यदि परीक्षा में इस तरीके से सवाल बने कि दोनेत्स्क कहाँ है या लुहांस्क कहाँ है तो आपको दिक्कत न हो, है ना। अब हम बात आगे करते हैं, चूँकि रसिया के प्रॉब्लम के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है तो यहाँ पर जो एक प्रॉब्लम उभरता हुआ दिख रहा है जॉर्जिया और यूक्रेन के कॉन्टेक्स्ट में, अब यहाँ पर प्रॉब्लम जो है ये और आगे बढ़ता है। ये प्रॉब्लम कैसे आगे बढ़ता है, यहाँ पर राकेश सूद जी ने बहुत ही एक बेहतर सेंटेंस का इस्तेमाल किया है। उन्होंने लिखा है ट्रबल्स कम इन मल्टीपल्स। कहने का मतलब ये है, सीधा सा अर्थ ये है कि जो मुसीबतें हैं वो एक साथ आती हैं, और यहाँ पर कुछ इसी तरीके से रूस के अगेंस्ट में देखा जा रहा है। यहाँ पर यह है कि जब रूस ने यूक्रेन को इस तरीके से कोशिश किया कि वह पश्चिम में के साथ में या फिर अमेरिका के साथ में वो न मिले, अमेरिका के तरफ उसका झुकाव न हो, तो इसके अलावा भी रूस को और भी कई सारी चुनौतियां सामने आती हुई दिख रही थी। वो कौन-कौन सी चुनौतियां थी, ये आगे की चर्चा यहाँ पर उसी के आधार पर देखी जा सकती है। यहाँ ये है कि बेलारूस, बेलारूस के जो राष्ट्रपति हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको, उन्होंने लगभग छः साल तक जो है अपने पद पर अपनी दावेदारी पेश की, छः साल तक। और ऐसी स्थिति में बेलारूस में भी विद्रोह की स्थितियां सामने आने लगी और इन विद्रोह की स्थितियों को मद्देनज़र रखते हुए रूस ने बेलारूस के राष्ट्रपति को अपना समर्थन दिया और इस हिसाब से समर्थन दिया ताकि चूंकि बेलारूस रूस का एक सीमावर्ती देश है और रूस नहीं चाहता है कि उसके सीमावर्ती देश में किसी भी प्रकार की कोई हलचल ऐसी हो जो कि विरोधी स्वरूप को जन्म दे सके, है ना। तो इस कारण से रूस ने बेलारूस को साथ देने की कोशिश की। और हम आगे बात करें तो अजरबैजान और रूस के समर्थन वाले अर्मेनिया के बीच में एक विवाद चल रहा है नागोर्नो काराबाख को लेकर करके। उस माध्यम से भी यहाँ पर रूस के समक्ष कुछ मुश्किलें पैदा होती हुई दिख रही हैं। 2020 के अंत में रूस ने जो है एक तरीके से बिचौलिए का काम किया और इस विवाद को समाप्त करने की कोशिश की। चूँकि मैंने आपको हमेशा बताया है कि रूस अपने सीमावर्ती क्षेत्र में, सीमावर्ती देशों के बीच में या फिर अपने समर्थन वाले देशों के साथ में किसी भी प्रकार की अशांति वाली स्थिति को जन्म नहीं देना चाहता है। और इसी का नतीजा है कि रूस हमेशा कभी बेलारूस के राष्ट्रपति को अपना समर्थन दे रहा है तो कभी वो अर्मेनिया के साथ में वो कंधे से कंधा मिलाता हुआ दिख रहा है, है ना। तो इस तरीके की कुछ स्थितियां रूस के समक्ष सामने आती हुई दिख रही हैं। अब यहाँ पर एक और बात बताऊं कि जो तुर्की के राष्ट्रपति हैं, तुर्की के राष्ट्रपति रेसिप तैयब एर्दोगन, इन्होंने अजरबैजान का साथ दिया है। यहाँ हम आपको इस तरीके से बताने की कोशिश करते हैं कि यदि अर्मेनिया, और इसको हिंदी में लिख देता हूँ आपको अच्छे से, आर्मेनिया वर्सेस अजरबैजान, ठीक है ना। अब आर्मेनिया का साथ कौन दे रहा है? तो रूस, और इधर अजरबैजान का साथ कौन दे रहा है? तो तुर्की। रूस के समक्ष किस तरीके से मुश्किलें आ रही हैं उसी की चर्चा यहाँ पर की जा रही है। अब आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में विवाद चल रहा है नागोर्नो काराबाख को लेकर के। रूस जो है बिचौलिया का काम करते हुए और इस विवाद को शांत करने की कोशिश कर रहा है। वहीं तुर्की जो है वो अजरबैजान का साथ देता हुआ दिख रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि तुर्की जो है वो रसिया के साथ भी विभिन्न मुद्दों पर कदम से कदम मिलाता हुआ दिख रहा है। वो कौन से इश्यूज हैं? अस्ताना प्रोसेस जो सीरिया से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर तुर्की जो है रूस के साथ में सामने आता हुआ दिख रहा है। इसके अलावा और कौन-कौन से ऐसी मुश्किलें रूस के सामने आ रही हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे कजाकिस्तान की बात आती है। कजाकिस्तान में भी ईंधन मूल्य में वृद्धि के बाद वहां पर कुछ विरोध प्रदर्शन होने लगे और कजाकिस्तान ने रूस की सहायता ली और वे जो रूस के राष्ट्रपति हैं mister Putin, mister Vladimir Putin, उनके पास गए और सी एस टी ओ जो कि कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, जिसकी चर्चा मैंने शुरू में एक दफ़ा की भी थी, इसकी स्थापना दरअसल हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। पहले भी, पहले ही इसकी स्थापना हो चुकी थी। उन्नीस सौ चौरानवे में दरअसल ये प्रभाव में आया था, ये इफेक्टिव हुआ था और दो हज़ार दो में ये एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर, ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर, एक सैन्य संगठन के तौर पर ये सामने आया था। इससे पहले यह एक ट्रीटी के तौर पर ही था। दो हज़ार दो की यहाँ पर बात की जा रही है जिसमें वह एक संगठनात्मक ढांचा लेता है और इसमें जो सदस्य हैं वो टोटल छह सदस्य हैं, है ना। तो इनके पास भी कजाकिस्तान गया और उसने सहायता मांगी। कजाकिस्तान के जो राष्ट्रपति थे उन्होंने सहायता मांगी उस विरोध के अगेंस्ट में, उस विद्रोह के अगेंस्ट में जो कि कजाकिस्तान में हो रहे थे, है ना। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि जो रूस है हमेशा कभी बेलारूस को लेकर के, कभी कजाकिस्तान को लेकर के, कभी आर्मेनिया को लेकर करके हमेशा जो है एक मुश्किलों में रहता है। कभी उसके साथ सहायता करता है, कभी उसकी सहायता करता है। इस तरीके से वो घिरा रहता है विभिन्न मुद्दों में, है ना। आगे हम बात करें जो सी एस टी ओ की बात यदि चल रही है तो सी एस टी ओ में चूंकि छह सदस्य हैं, सी एस टी ओ का फुल फॉर्म क्या हुआ? कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसमें जो छह सदस्य हैं वो कौन-कौन से हैं? तो एक तो हो गया रूस, दूसरा बेलारूस जिसके बारे में मैंने आपको बताया, तीसरा है आर्मेनिया, चौथा है कजाकिस्तान, पांचवा है किर्गिस्तान और छठा है ताजिकिस्तान, है ना। ये टोटल छह ऐसे देश हैं, one two three four five six, ये टोटल छह देश हैं वर्तमान में सी एस टी ओ में। अब यहाँ पर चूंकि हमने आपको देखा है, बताया भी कि रूस, बेलारूस, अर्मेनिया, कजाकिस्तान के जो अंदरूनी मामले हैं, जो उनके विवाद हैं, उसमें रूस जो है भूमिका निभा रहा है। तो चार तो यही हो गए, बाकी किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, ये टोटल छह देश हैं जो कि सी एस टी ओ के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि रूस विभिन्न मामलों में हस्तक्षेप करता हुआ दिखता है, या फिर ये भी आप कह सकते हैं कि रूस अपने जो मित्र देश हैं, अपने जो सहयोगी देश हैं, उनके विभिन्न मुद्दों में वह सामने आता हुआ दिखता है और इस तरह वह हमेशा विभिन्न स्तरों पर संकट से घिरा रहता है, है ना। तो इसी संदर्भ में इस आर्टिकल में यहाँ पर चर्चा की गई है रूस के प्रॉब्लम्स के कॉन्टेक्स्ट में। आगे हम बात करते हैं, आगे क्या है। आगे यहाँ पर राकेश सूद जी ने एक टाइटल दिया है सीकिंग लॉस्ट ग्लोरी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पक्ष है इस पूरे आर्टिकल में। ये जानने की कोशिश यहाँ पर होनी चाहिए कि ये जो बातें हैं सीकिंग लॉस्ट ग्लोरी, आखिर वह लॉस्ट ग्लोरी क्या है। तो आपको पता होगा कि अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में जब शीत युद्ध का दौर समाप्त हुआ लगभग उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में, जब सोवियत संघ का विघटन हुआ, तो फिर एक तरफ अमेरिका जो है एक ध्रुवीय नीति को तरजीह देने लगा, एक यूनिपोलर पॉलिसी को उसने अपनाया, क्योंकि सोवियत संघ तो समाप्त ही हो चुका था। अब केवल बाइपोलर पॉलिसी नहीं थी बल्कि यूनिपोलर पॉलिसी वाली स्थिति थी और अमेरिका जो है इसमें बढ़ चढ़ करके सामने आने लगा, है ना। लेकिन वर्तमान की जो स्थिति है, अब इतने साल गुजर चुके हैं, तो वर्तमान की जो स्थिति है यहाँ पर कुछ और चेंजेस सामने आते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पर जो लॉस्ट ग्लोरी वाली बात है, यहाँ अमेरिका जहाँ एक तरफ ये भी चाह रहा है कि वह फिर से यूनिपोलर जो उसकी नीति थी उस दौरान सोवियत संघ के विघटन के तुरंत बाद जो इसकी जो पोजीशन थी, उसकी जो उसका जो कद था, वह कद फिर से वो पाना चाहता है, यानी कि वह यूनिपोलर पॉलिसी को अपनाने की ओर आगे बढ़ना चाहता है। दूसरी बात क्या है, तो अमेरिका की एक तो पक्ष, अमेरिका का एक पक्ष तो ये हुआ, दूसरा पक्ष क्या है रूस का। रूस का पक्ष ये है कि रूस ये नहीं मानता है, इनफैक्ट व्लादिमीर पुतिन जो है ये मानते हैं कि बीसवीं सदी की सबसे बड़ी जो एक घटना थी, सबसे बड़ी बड़ी दुर्भाग्य दुर्भाग्यपूर्ण जो घटना थी वो थी सोवियत रूस का विघटन, है ना, सोवियत संघ का विघटन। ये इसमें कहा गया है, मिस्टर पुतिन के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर कहा गया है कि he considers the breakup of the USSR, जो कि सोवियत संघ था, the biggest tragedy of the twenty century, बीसवीं शताब्दी की सबसे बड़ी त्रासदी के तौर पर जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, वो इसे देखते हैं और वे चाहते हैं कि रूस फिर से अपना जो कद है, अपनी जो हैसियत है, जो बीसवीं शताब्दी में उसकी हैसियत थी, उस हैसियत को फिर से वो पावे। और इसीलिए यहाँ पर यह टाइटल दिया गया है सीकिंग लॉस्ट ग्लोरी। एक तरफ अमेरिका जो है विभिन्न माध्यमों से चाहता है कि वह यूनिपोलर पॉलिसी के माध्यम से अपने कद को और बढ़ाए, दूसरी तरफ जो रूस है वो चाहता है कि सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था वह सबसे बड़ी त्रासदी थी और इस त्रासदी के से इतर आकर करके अब समय आ गया है कि रूस जो है अपने आप को फिर से एक मजबूत देश के रूप में और मजबूत ताकत के साथ वो आगे बढ़े। और इसी लिहाज से यहाँ पर कुछ बातें कही गई हैं। अमेरिका के कॉन्टेक्स्ट में क्या कहा गया है? अमेरिका के कॉन्टेक्स्ट में ये कहा गया है कि अमेरिका चाहता है कि नाटो और यूरोपीय यूनियन दोनों के माध्यम से अमेरिका जो है पूर्व की तरफ प्रसार करना चाहता है, ईस्टर्न एक्सटेंशन वो चाहता है, नाटो के माध्यम से भी और यूरोपीय यूनियन के माध्यम से भी। हमने चर्चा की शुरुआत में भी आपको बताया था कि वर्ष 2008 में ही जब नाटो का जो डिक्लेरेशन हुआ था, जो उसमें कहा गया था, उसमें क्या कहा गया था कि जॉर्जिया और यूक्रेन को चाहते हैं कि वो शामिल हो जाए नाटो में। और जॉर्जिया और यूक्रेन कहाँ पर हैं? तो रूस के सीमावर्ती देश हैं, जो कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि वो पूर्वी यूरोपीय देश हैं, है ना। तो ये जो स्थितियां हैं ये यहाँ पर दर्शा रही हैं कि किस तरीके से अमेरिका अपने कद को और मजबूत करना चाहता है। जहाँ तक बात है रूस की, तो रूस के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि रूस के राष्ट्रपति इसे किस तरीके से देख रहे हैं। उन्होंने 2007 में म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा भी था, उस समय मिस्टर पुतिन जी ने ही कहा था कि security guarantee of Russia for first time, है ना। 2007 में म्यूनिख में एक सम्मेलन आयोजित किया गया था और उसमें उन्होंने रूस की सुरक्षा के कॉन्टेक्स्ट में पहली बार इस तरीके से बातें कही थी। तो ये सब जो है महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर सामने आती हुई दिख रही हैं। यहाँ पर इस पूरी चर्चा में मैं आपको ये भी बता दूं कि एक टर्म है एग्जिस्टेंशियल थ्रेट, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अलग से। रूस ने एग्जिस्टेंशियल थ्रेट जैसे शब्द का इस्तेमाल किया है, किसके अगेंस्ट में? अमेरिका और नाटो के अगेंस्ट में, है ना।
व्लादिमीर पुतिन जी का ये कहना है कि अमेरिका के साथ साथ जो नाटो है और जो सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोपियन मेंबर स्टेट्स जो हैं वो रूस के लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के तौर पर सामने आ रहे हैं। ये एग्जिस्टेंशियल थ्रेट क्या है? इसका मतलब होता है कि अस्तित्व के लिए खतरा, यानी रूस का ये मानना है कि ये सभी मिल कर करके हमारे अस्तित्व के लिए ही खतरा पैदा कर सकते हैं और यह हमारी सुरक्षा के लिहाज से जो है बहुत ही चिंतनीय स्थिति है। और मैंने आपको बताया कि 2007 में म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में मिस्टर पुतिन जी ने अपनी सुरक्षा के संदर्भ में पहली बार बातें रखी हुई थी। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि इस बार जो आईएएस का पेपर हुआ है मेंस का, इसमें इस वर्ड की चर्चा की भी गई है, एग्जिस्टेंशियल थ्रेट की चर्चा की गई है, लेकिन वह चर्चा किसी और कॉन्टेक्स्ट में की गई है। वह चर्चा की गई थी, उसमें प्रश्न क्या था, प्रश्न मैं आपको बता देता हूँ। प्रश्न ये था कि अमेरिका के समक्ष चीन जो है एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के तौर पर सामने आ रहा है रूस की तुलना में, तो क्या ये कहीं अधिक चुनौतीपूर्ण है? किस इस तरीके से वो सवाल बना था। चूंकि वो सवाल बना था एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के कॉन्टेक्स्ट में, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर बता भी दिया। तो एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर रूस कह रहा है कि ये जो अमेरिका है और अमेरिका के साथ में जो अन्य देश हैं, पूर्वी यूरोप के जो देश हैं, ये सब मिल कर करके और हमारे लिए एक अस्तित्व के लिए खतरे का जो है एक मंच तैयार कर सकते हैं। और इस लिहाज से ये जो मामला है, ये मामला बहुत ही चिंतनीय है। आगे बात करते हैं, इस पैराग्राफ में क्या बातें कही गई हैं। इस पैराग्राफ में ये कहा गया है कि रूस ने दो ड्राफ्ट पेश किए। क्या ड्राफ्ट पेश किए? उसने कहा कि नाटो की जो विस्तारवादी नीति है उसे समाप्त किया जाना चाहिए, उसे हटाया जाना चाहिए और अमेरिका के जितने भी नाभिकीय हथियार यूरोप में हैं वो हटाए जाने चाहिए। लेकिन अमेरिका जो है रूस की इन ड्राफ्ट को, इन मसौदों को रिजेक्ट कर रहा है और अमेरिका कह रहा है कि हम ऐसा कुछ भी करने वाले नहीं हैं, है ना। तो ये सब जो स्थितियां हैं, ये स्थितियां यहाँ पर सामने आती हुई दिख रही हैं। आगे और क्या कहा गया है? आगे ये कहा गया है कि रूस के जो डिप्टी मिनिस्टर हैं सर्जेई रियाबकोव, उन्होंने कहा है कि रूस जो है इंटेंशन नहीं रखता है कि हम यूक्रेन पर कब्जा करें, यूक्रेन को हम हथिया लें। लेकिन यहाँ पर यह भी कहना होगा कि Ukraine must never never ever join NATO, है ना। उनका ये भी कहना है कि हम बेशक नहीं चाहते हैं कि हम यूक्रेन को हथियाएं, लेकिन हमारा ये भी मत है कि यूक्रेन नाटो को कभी भी न स्वीकारे, नाटो का सदस्य कभी भी न बने। यहाँ पर क्या कह रहा है? Never never ever join NATO. इस तरीके की बातें जो रूस के डिप्टी मिनिस्टर हैं उन्होंने कही हैं। लेकिन वहीं पर जो अमेरिका है, अमेरिका का पक्ष ये है कि नाटो की ओपन डोर पॉलिसी है, नाटो की खुले दरवाजे की नीति है और वो इसके साथ किसी भी प्रकार का समझौता नहीं करना चाहता है। और वो जो है ये कह रहा है कि हम कभी भी ये नहीं कहेंगे कि यूक्रेन नाटो में शामिल ना हो, हम हमेशा से नाटो में यूक्रेन को शामिल होने का स्वागत करेंगे। इस तरीके की बातें अमेरिका और रूस के बीच में चल रही हैं। आगे देखते हैं, आगे इसमें और क्या कहा गया है। आगे इसमें ये कहा गया है कि 14 जनवरी को फिर से जो तनाव का माहौल है किस हिसाब से आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है, कुछ इसी की चर्चा यहाँ पर की जा रही है। 14 जनवरी को लगभग 70 से भी अधिक यूक्रेन के गवर्नमेंट साइट्स को साइबर अटैक का सामना करना पड़ा, जिसमें ये कहा गया था कि be afraid and expect the worst, है ना। आई कहने का मतलब ये कि आप डरिए और सबसे बुरी स्थिति के लिए तैयार रहिए। और ये कहा गया कि ये जो साइबर अटैक था ये रूस के माध्यम से ही करवाया गया था, है ना। तो ये सब जो तनावपूर्ण माहौल है यहाँ पर उभरते हुए सामने आ रहे हैं। वहीं पर आगे और कहा गया कि रूस जो है स्पेशल फोर्स तैनात कर रहा है अपने सीमावर्ती इलाकों में। ये अमेरिका के इंटेलिजेंस का एक खुलासा था जिसमें ये कहा गया था कि रूस ने अपने स्पेशल फोर्सेस तैनात कर दिए हैं ईस्टर्न यूक्रेन वाले क्षेत्र में, और रूस को चेतावनी भी दी गई है कि यदि वो किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप करता है तो इसका जो नतीजा होगा वह नतीजा बहुत ही बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात ये कि 27 जनवरी के दिन राष्ट्रपति जो अमेरिका के हैं मिस्टर जो बाइडेन, उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि मिस्टर पुतिन जो हैं फरवरी में और कुछ आगे गतिविधि कर सकते हैं। ये सब कुछ स्थितियाँ आप आगे सामने देख रहे हैं जिस हिसाब से जो तनावपूर्ण माहौल है अमेरिका और रूस के बीच में वह बढ़ता हुआ दिख रहा है। यह जो पार्ट है, इस पार्ट में मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि राकेश सूद जी ने यहाँ पर किस हिसाब से नाटो के एक तरीके से रिजुवनेशन की स्थिति के बारे में चर्चा की है। जब 2008 में नाटो के सम्मेलन में जॉर्जिया और यूक्रेन को शामिल करने की बात की गई थी तो उस समय ऐसा लग रहा था कि यह केवल एक हवा हवाई है, है ना। ले और उसके बाद भी मैं आपको बता दूं कि जो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति थे मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, इन्होंने नाटो को किस रूप में लिया था, इसे अ ड्रेन के रूप में लिया था कि यह खाली जगह है, ये कुछ, ये बस खोखला है, इसका कुछ भी महत्व नहीं है। और इसके साथ साथ जो फ्रांस के राष्ट्रपति थे इमैनुअल मैक्रोन, उन्होंने नाटो को क्या कहा था, उन्होंने नाटो को ब्रेन ड्रेन की संज्ञा दी थी। तो कहने का मतलब यह है कि नाटो की जो स्थिति थी वह कुछ समय के लिए ऐसा लग रहा था कि अब इसमें कुछ भी नहीं बचा है, अब इसमें इसका कोई उपयोग नहीं है, इसका कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है। लेकिन वर्तमान में जो अमेरिकी राष्ट्रपति हैं वो नाटो को फिर से एक नई ताकत देने की कोशिश कर रहे हैं और इसी लिहाज से यह जो पैराग्राफ है, यह पैराग्राफ यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि वर्तमान में रूस जिस हिसाब से यूक्रेन की तरफ आगे बढ़ रहा है, यूक्रेन के अगेंस्ट में वो आक्रामक रवैया अपना रहा है, ऐसी स्थिति में अमेरिका ने नाटो के सदस्यों को एकजुट करने की कोशिश की है। मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि राकेश सूद जी ने यहाँ पर स्पष्ट कहा है कि जब क्रीमिया पर रूस ने आक्रमण किया, एक तरीके से उसे विलय कर लिया 2014 में, तब भी नाटो ने कुछ भी अधिक सुगबुगाहट नहीं दर्शाई। लेकिन जब रूस यूक्रेन को जो है एक तरीके से आ, समेटने की कोशिश कर रहा है, अपने आप में मिलाने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे में नाटो जो है एक तरीके से रिवाइव हो रहा है और यह जो है नाटो के लिए एक शुभ संकेत दर्शा रहा है, है ना। आगे हम बात करते हैं, आगे इसमें और क्या कहा गया है। आगे चाइना के कॉन्टेक्स्ट में चर्चा की गई है। चाइना के कॉन्टेक्स्ट में इसलिए चर्चा की गई है क्योंकि यहाँ पर अमेरिका और रूस ये दोनों देश हैं और चीन भी यहाँ पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता हुआ दिख रहा है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि इसी बार के आईएएस मेंस पेपर में अमेरिका, चीन और रूस के कॉन्टेक्स्ट में एक सवाल बना था। यहाँ पर क्या है कि अमेरिका जो है चीन पर भी फोकस कर रहा है और हिंद प्रशांत क्षेत्र पर भी फोकस कर रहा है। ऐसे में रूस नहीं चाहेगा कि वहाँ से अमेरिका का ध्यान हटे और पूर्वी यूरोप पर जाए। ऐसा इसलिए क्योंकि यदि अमेरिका या वहाँ से अपना ध्यान हटा कर करके पूर्वी यूरोप में रखता है तो ऐसे में रूस के लिए बहुत ही नुकसानदेह वाली स्थिति पनप सकती है। रूस के कॉन्टेक्स्ट में क्या है कि रूस जो है चीन पर अधिक निर्भर हो जाएगा ऐसी स्थिति में, क्योंकि ऐसा इसलिए है कि यदि अमेरिका और रूस के बीच में जो वर्तमान तनाव है ये और आगे बढ़ता है तो Nord Stream two gas pipeline जो है वर्तमान में वो ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है और यह जो पाइपलाइन है ये रूस से होते हुए जर्मनी की ओर यह पाइपलाइन जाती है और इस हिसाब से ये रूस के लिए बहुत ही महंगा पड़ सकता है। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि जो प्रतिबंध हैं रूस के अगेंस्ट में, उससे जो यूरोप का बाजार है वह रूस से अछूता हो जाएगा। इसलिए रूस चाहता है कि अमेरिका जो है इस तरीके से शिफ्ट ना हो, क्योंकि यदि चीन पर से अमेरिका का ध्यान हटता है तो चीन अपने प्रसारवादी रवैये का इस्तेमाल कर करके रूस से कहीं आगे निकल सकता है और यह रूस के लिए किसी भी कीमत पर हितकारी नहीं होगा। तो कुछ इसी संदर्भ में यहाँ पर चर्चा की गई है। और पूरी चर्चा के अंत में क्या बातें कही गई हैं ये हम देख लें। पहली बात तो ये कही गई है कि रूस और अमेरिका ये दोनों नहीं चाहते हैं कि इस मामले में, यूक्रेन के मामले में कोई बहुत बड़ा युद्ध हो, है ना। पहली बात तो यही कही गई है। दूसरी बात ये कही गई है कि मिस्टर पुतिन को ये डिसाइड करना होगा, ये निर्णय लेना होगा कि कौन सा काम करना, कौन सा कदम उठाना सबसे अधिक हितकारी हो सकता है सभी के लिए। पहला तो ये हो सकता है कि वो लिबरली ओरिएंटेड यूक्रेन के पक्ष में निर्णय ले कि हाँ ठीक है, हमको कोई दिक्कत नहीं है कि यूक्रेन नाटो का सदस्य बने। दूसरा ये कदम उनका हो सकता है कि वो नाटो के अगेंस्ट में वो खड़े हों। वह नाटो जो कि कुछ समय से बहुत ही शांत पड़ा हुआ था और अब जो है फिर से वो रिवाइव हुआ है, है ना। और इसके साथ साथ उसे चाइना से भी टकराहट मोल लेनी होगी, जो मैंने अभी यहाँ पर चर्चा भी की, है ना। तो इस पूरे मामले में यहाँ पर देखना होगा कि मिस्टर पुतिन किस तरीके से सोचते हैं, किस तरीके से वो आगे का निर्णय लेते हैं और इसी के आधार पर आगे की जो अंतर्राष्ट्रीय रणनीति है वह डिपेंड करेगी अमेरिका रूस के विशेष संदर्भ में। तो आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में अन्य महत्वपूर्ण आर्टिकल के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।